आखिर इसराइल का ये ग्रेटर इसराइल मिशन क्या है? असल में यार वो ग्रेटर इसराइल का ये मैप उसी टाइम वाइरल होता है जब इसराइल और फिलिस्तीनी में घमासान जंग चल रही होती है। दरसल ऐसा माना जाता है कि ये इसराइल का सबसे बढ़्धा सपना है और वो इसे हर हाल में पूरा करके रहेगा मगर ये ग्रेटर इसरेल का मैप आया कहां से ये जानने के लिए चलते हैं इतिहास में तो यार वो फिलिस्तीन के इस इलाके को सबसे पहले दाउद अली सलाम ने फतह किया था और यहां पर एक मजबूत सल्तनत कायम की थी फिलहाल दाउद लाल सलाम के बाद ये सल्तनत उनके बेटे हजरत सुलेमान के पास आई हालांकि सुलेमान नाल सलाम के दौर में ये सल्तनत काफी ज्यादा बड़द ही हो चुकी थी इसमें फिलिस्तीन के पूरे हिस्से के साथ-साथ मिस्र का कुछ हिस्सा, सौधी अरेबिया का लगभग आधा हिस्सा और इराक का भी आधा हिस्सा इसके अलावा पूरे जॉर्डन के साथ-साथ सीरिया और तुर्की का भी कुछ हिस्सा शामिल था मगर बाद में ये सल्तनत काफी छोटी हो गई थी इसलिए अब यहूदियों का ये मिशन है कि वो एक बार फिर उसी सल्तनत को हासिल करेंगे कि जो सुलेमान अली सलाम के दौर में हुआ करती थी मगर इनका ये सपना शायद सपना ही रहेगा लाइक शेयर जरूर करें